ओके जी, इस लेक्चर में मैं आपको बताऊंगा कि data driven decision making क्या होती है। Data, आपको मैं data की टाइप्स बता के हटाऊं, अब उससे हम इनसाइट्स कैसे लेते हैं और पैटर्न्स कैसे रिकग्नाइज करते हैं, हम उसके ऊपर डिस्कस करने वाले हैं। सबसे पहली चीज आ, मैंने जो पहले आपको बताई है कि data जो है बहुत इंपॉर्टेंट है। इतना इंपॉर्टेंट है data कि आपको एक मैं मिसाल देता हूं, आपको समझ आ जाएगी कि data कितना इंपॉर्टेंट है। आपके मोबाइल में आप अपने दोस्तों का या अपनी फैमिली के कॉन्टैक्ट्स कॉन्टैक्ट सेव करते हैं, करते हैं ना आप लोग सेव? थोड़ा सा पीछे जाएं, जब कॉन्टैक्ट सेव नहीं होते थे मोबाइल में या मुश्किल होते थे सेव करना, आपको नंबर याद नहीं होते थे बाई हार्ट? अगर किसी को याद हो कि उनके मतलब घर वालों के अक्सर औकात बच्चों को नंबर याद होते थे, ठीक है। मुझे अभी भी याद है कि जो फर्स्ट सिम हमारे घर में ली गई थी उसका नंबर क्या था, even though my first number, second number, मेरी फैमिली के नंबर्स ये याद होते थे। फिर कॉन्टैक्ट्स वाला सीन आया, कॉन्टैक्ट्स हम सेव करने लग गए। अगर कॉन्टैक्ट्स रिमूव हो जाएं तो क्या होगा? Data गया, उसकी इंपॉर्टेंस कितनी आपको पता है ना। अक्सर औकात जो लोग बेचारे कराची में रहते हैं उन वो समझते हैं इस चीज़ों को, क्या ख्याल है? या पाकिस्तान के अंदर डिफरेंट सिटीज़ के अंदर भी ऐसा हो जाता है, जब मोबाइल स्नैच हो जाए तो बाद में हमें परेशानी पड़ी होती है। ऐसे ही हम नंबर मांगते फिर रहे होते हैं कि ये मेरा नंबर है, मुझे मैसेज करते हैं, तो वो data था वो लॉस कर गया हमें। अच्छा, अगर आपने ये हफ्ता बार एनालिसिस करना हो कि मेरी सबसे ज़्यादा कॉल्स किसको गई हैं, तो अक्सर औकात फोन्स के अंदर ये ऑप्शन मौजूद होती है कि आपने सबसे ज़्यादा कॉल इसको की है, खासतौर पे बिजनेस वाले जो हैं, या सबसे ज़्यादा आपका टाइम यहाँ पे सर्व हुआ है। इसकी एक और मिसाल ले लेते हैं। आप मेरे पास यहाँ पे पढ़ रहे हैं, ठीक है, और रोजाना की बेस पे आप डिफरेंट चीज़ों को सीख रहे हैं। हो सकता है आपके पीसी में एक data स्टोर हो रहा हो कि इसने जूम को कितनी देर यूज किया, this is data as well, और इसकी बेस पे आप अंदाजा लगा सकते हैं। अब मैं चलता हूँ कंपनीज की तरफ, और कंपनीज इसको कैसे यूटिलाइज करती हैं हम वो देखते हैं, और आपको अंदाजा होगा फिर कि data driven decision making क्यों जरूरी है। मैं आपको एक मिसाल देता हूँ, छोटी सी मिसाल देता हूँ। मिसाल ये है कि अगर कोविड नाइनटीन की वैक्सीन्स का data ना लिया जाता तो क्या होता? तो ये होता, हमें पता ही ना होता कि कोविड नाइनटीन की वैक्सीन कितनी इफेक्टिव है। ये जो हमें data मिलता था ना, 99.9% फाइजर की वैक्सीन जो है वो इफेक्टिव है, ठीक है, या एक और वैक्सीन थी जॉनसन एंड जॉनसन की, उसके ये ये साइड इफेक्ट्स हैं, फलान चीज के ये साइड इफेक्ट्स हैं। तो अगर हमारे पास data ना होता तो हम data driven decision making ना कंट्रीज कर सकते कि हमने बल्क में बिलियंस खर्च के कौन सी वैक्सीन को परचेज करना है, ठीक है, वो data driven decision making थी उनकी। सेकेंडली, हम ये अंदाजा लगा लेते हैं स्टॉक मार्केट में रोजाना की बेसिस पे कितने बड़े बड़े तजर्बात किए जा रहे होते हैं कि फलां स्टॉक ऊपर जा रहा है, फलां स्टॉक नीचे जा रहा है, वो सारा का सारा डेटाबेस की बेस पे हो रहा है, data की ड्रिवन के ऊपर हो रहा है। अब इसकी मिसाल मैं आपको और देता हूं। अगर आपके पास एक data मौजूद है, आप उस data को एक एनालिसिस के थ्रू या एक मॉडल के थ्रू गुजारते हैं और उससे आप पैटर्न्स निकालते हैं। इन पैटर्न्स की बेस पे आप फिर डिसीजन लेते हैं। और ये कीवर्ड जो data ड्रिवन डिसीजन मेकिंग है, ये इसी चीज से निकला है, आप ड्रिवन डिसीजन मेकिंग। और अगर ये गवर्नमेंट लेवल पे हो, इसको बोलते हैं data ड्रिवन पॉलिसी मेकिंग, अगर इस पे कोई पॉलिसी बन जाए। ओके, अब मैं आपको समझाता हूँ कैसे। मिसाल के तौर पे मैं नान टिक्की की एग्जांपल की तरफ वापस जाता हूँ। Data उसके पास क्या है कि उसने जो जो चीजें परचेज की है ना एक बंदे ने, सबसे पहले उसने लिए आलू, ठीक है, फिर मसाला लिया। मेरी urdu ऐसी ही है, अगर कोई गलती हो जाए तो मुझे बता दीजिएगा। मसाले लिए, ठीक है, फिर इसके बाद उसने काफी चीजें ली और हर आइटम की वो प्राइस लिखता गया। यहाँ पे प्राइस आ गई जी 300 के आलू लिए, 100 रुपए का मसाला ले लिया, ऑयल आ गया यहाँ पे, and so on and so forth, 40 and so on so forth. मैं जस्ट, आई एम जस्ट राइटिंग, मुझे पता है कि प्राइसेस इतनी नहीं है, ज़्यादा प्राइसेस हैं, but still I am just writing. इसने बाद में बनाया जनाब नान टिक्की वाले ने टिक्कियां बनाई, इसकी टिक्कियां, ठीक है। टिक्कियां बनाने के साथ साथ उसने नान भी परचेज किए, खुद से नहीं बनाए, वो परचेज किए उसने, और वो 60 नान लिए उसने 600 रुपए के, ठीक है। 600 रुपए के नान आ गए उसके पास और टिक्कियां बनी हैं उसके पास 100, ठीक है। इन टोटल की प्राइस 600 रुपए के नान, और आप ये अंदाजा लगा लें कि ये 700 रुपए के करीब उसकी बनी टोटल टिक्कियों के प्राइस। टोटल उसके पास हो गया जी 1300 की इन्वेस्टमेंट 100 टिक्कियों पे, 100 बाय 1300, ठीक है। 100 नान टिक्कियों पे 1300 की इन्वेस्टमेंट होगी, राइट जी। अब मुझे एक बात बताएं, यही टिक्कियां रोजाना उसकी 100 के करीब बिकती हैं, 100 100। यहां पे लिखता हूं मैं मंडे, यहां पे लिखता हूं ट्यूसडे, यहां पे लिखता हूं Wednesday, Thursday, Friday, Saturday and Sunday, ठीक है। अब मुझे एक बात बताएं कि रोजाना की उसकी 100 टिक्कियां बिक रही हैं, यहाँ पे 100 यहाँ पे बिकी, 100 यहाँ पे बिकी, 100 यहाँ पे बिकी, 100 यहाँ पे बिकी, 100 यहाँ पे बिकी। लो जनाब, रोजाना की उसकी 100 टिक्कियां बिक रही हैं इस जगह पे, लेकिन क्या हो रहा है कि वो बंदा यहाँ पे मंडे को वो तकरीबन 1 बजे फ्री हो रहा है, यहाँ पे भी एक बजे फ्री हो रहा है, यहाँ पे भी एक बजे, यहाँ पे भी एक बजे, यहाँ पे वो बहुत अर्ली तकरीबन दस बजे फ्री हो जाता है, यहाँ पे उसको तकरीबन शाम के पांच बज जाते हैं, यहाँ पे भी शाम के पांच बज जाते हैं। और ये बंदे की जो लोकेशन है, आप अंदाजा लगा के बता सकते हैं कि किस जगह के करीब होगी, सिर्फ data की बेस पे, कि यहाँ पे इसको शाम के पांच बज रहे हैं और यहाँ पे वो एक बजे फ्री हो रहा है। या तो स्कूल्स के करीब है या ऑफिसेज के करीब है। ऐसा ही है, समझ आई बात की कि नहीं समझ आई? हम अब क्या करने वाले हैं, data ड्रिवन डिसीजन मेकिंग करने वाले हैं कि इस बंदे को आया के सौ टिक्कियां ही लगानी चाहिए सैटरडे संडे को भी, या कम लगा ले वो और बाकी दिनों में ज्यादा लगा ले। फॉर एग्जाम्पल ये अगर एक बजे फ्री हो रहा है तो लंच टाइम यूजुअली क्या होता है, बारह से दो बजे के दरमियान दरमियान होता है, ठीक है। वो एक बजे अगर यहाँ पे फ्री हो रहा है, उसको चाहिए कि दो बजे तक सेल करे और चेक करे कि कितनी टिक्कियां सेल होती हैं। पहले दिन अगर इसकी दस ज्यादा हो रही हैं, दूसरे दिन दस ज्यादा हो रही हैं, दस ज्यादा हो रही हैं, उसका टाइम कैलकुलेट करे। एंड दो बजे तक कैलकुलेट करने के बाद अगर वो अंदाजा लगाए कि यार मैं मंडे टू फ्राइडे अगर मैं दो सौ टिक्कियां लगाऊं तो मैं दो बजे फ्री होता हूं, तो वो ये data ड्रिवन डिसीजन मेकिंग कर रहा है, ठीक है। ऑन दी अदर साइड ये सैटरडे संडे को वो कोई ऐसी जगह पे जा सकता है जहां पे सेल उसकी ज्यादा हो, वो स्कूल और ऑफिसेज के बाहर ना खड़ा हो। कहां पे जा सकता है जी सैटरडे संडे को? फिर कोई अंदाजा बता सकता है एज ए data एनालिस्ट? बाजार, पार्क्स, पिकनिक पॉइंट्स, एग्जैक्टली समझ आ गई। तो ये क्या हो रहा है, वो data की बेस पे डिसीजन मेकिंग कर रहा है, सही है। ये एक छोटी सी एग्जांपल आपको बताती है कि आप किस तरीके से data ड्रिवन डिसीजन मेकिंग कर सकते हैं। अब यहाँ पे अगर वो दो बजे फ्री हो रहा है ना मंडे टू फ्राइडे, वो दो बजे के बाद कोई और काम भी कर सकता है। अब जरूरी नहीं है कि वो यहीं पे और टिक्कियां लगा के बैठ जाए कि दो बजे तक मेरी इतनी बिकी है, बाद में नहीं, बाद में बिक सकती हैं। क्यों? क्योंकि स्कूल और ऑफिस का लंच टाइम जो है वो बंद हो जाता है, and then he is actually losing a bigger market, तो वो इतनी टिक्कियां नहीं सेल कर पाएगा। This is how you make data driven, make data driven decisions, कि data के बेस पे आप डिसीजन लें। यही चीज आपको एक और बात बताता हूं, शादी हाल किस सीजन में सबसे ज्यादा चलते हैं? शादी हाल ज्यादातर विंटर्स में, अगर आप गौर करें, खास तौर पे ईदों के ऊपर, ईद के दिनों पे अक्सर रखे होते हैं उन्होंने शादियां, ऐसे ही है। तो आप क्या करेंगे, शादी हॉलों के ऊपर इन्वेस्टमेंट और लेबर को ज्यादा उन दिनों में लेके आएंगे। और ये सब हम विंटर में कैसे लगा रहे हैं अंदाजा, क्योंकि पिछला data बताता है कि इन दिनों शादी कार्ड ज्यादा बने। हम data कहां से ले सकते हैं इसका?
अगर आप शादी हाल वालों को कोई सजेशन देना चाहते हैं, आप शादी कार्ड वालों के पास जा सकते हैं, आप किसी बाजार में जाके अंदाजा लगा लें जहाँ पे शॉपिंग ज्यादा हो रही है, और you can go towards tailor जहाँ पे वो शादियों के ड्रेस सी रहे हैं, वो आपको बता सकते हैं कि data कितना है, और उस data के बेस पे आप एग्जैक्ट अंदाजा लगा सकते हैं कि किस सीजन में शादियां ज्यादा हो रही हैं। और उस सीजन में आप शादियों वाला अगर कोई आपका काम है, से फॉर एग्जाम्पल आप फोटोग्राफी में जाना चाहते हैं और वो वेडिंग फोटोग्राफी या वीडियोग्राफी है, तो you have to spend your money in summer ताकि आप प्रैक्टिस करके फिर बाकी काम कर सकें। अब एक और मुझे बात बताएं, किन दिनों में टूरिज्म ज्यादा होता है पाकिस्तान के अंदर? समर के अंदर ज्यादा होता है, क्योंकि हर बंदा मरी वाली साइड पे घूमने जा रहा होता है, कश्मीर वाली साइड पे, स्कर्दू वाली साइड पे, ऐसे ही है। तो समर वेकेशन में टूर ज्यादा होता है। आप उस दौरान अगर बिजनेस कोई करना है तो टूरिज्म वाला करें, राइट। और ये कहाँ से पता चल रहा है? ये समर वेकेशन का आप टिकटों से देख सकते हैं, आप डिफरेंट रेंट की गाड़ियों की जो बुकिंग होती है उससे देख सकते हैं, and then you can have an idea. अच्छा, एक और मुझे बात बताएं कि data ड्रिवन डिसीजन मेकिंग ये तो बिजनेस की बेस पे हो रही है, अगर हम गवर्नमेंट लेवल पे कोई पॉलिसी बनाना चाहें तो कैसे बनाएंगे? कोई अंदाजा? यहां से हम अंदाजा लगा सकते हैं कि गवर्नमेंट को चाहिए, जैसे मरी के अंदर आपको पता है बहुत बड़ा सानिया हुआ था न-, पथरियाटा वाली साइड पे, जब बर्फबारी ज्यादा हो गई थी और बंदे अंदर ही बेहोश हो गए थे, पूरी पूरी फैमिलीज जो हैं वो दम तोड़ गई थी due to the, uh, uh, carbon monoxide जो अंदर प्रोड्यूस हो गई थी बाय the way. तो गवर्नमेंट को क्या चाहिए, इस data के बेस पे पॉलिसी बनाए कि अगर हमारे पास total family count for example कितना आ जाए, से फॉर एग्जाम्पल तीस हजार फैमिलीज अगर हमारे पास आ जाती है, I am just giving an example, if they are crossing some limit, एक, एक टोल प्लाजा कोई हो जहां से आपको पता चल जाए कि इतना काउंट हो गया, उससे अंदाजा लगा लें कि नो मोर टूरिस्ट्स। और जैसे गवर्नमेंट बताती भी है कि नहीं जाने देना, वापस चले जाओ, तो साडी वहां फोन कट के बैठ जाती है, ये जरा बात कर लें, ठीक है। तो वो गलत बात है, अपनी हमने जान जोखिम में डालनी है। मैंने यहाँ पे पूछा कि टूरिज्म पे कहाँ जाते हैं, एक बंदे ने लिखा उकाड़ा में। क्या बात है भाई, शुगल लगा रहे हैं। अच्छा, तो टूरिस्ट पे लिमिट, तो ये इसको बोलेंगे data ड्रिवन पॉलिसीज, ठीक है। अब मुझे एक बात बताएं, हम ये काम data को खुद देख के अगर कर रहे हैं, हमें तीस हजार फैमिलीज का पता लगा, गवर्नमेंट फौरन कह दे कि जी बस, अगर हम इस सभी को ऑटोमेट कर लें, क्या ख्याल है, उसको AI नहीं कहेंगे कि हमारे पास गाड़ी का काउंटर, कार काउंटर हम लेक लगाएं कैमरे के थ्रू, एक लाइन है, यहां से गाड़ियां गुजर रही हैं, ठीक है, इस लाइन से जब क्रॉस करती हैं वो काउंट हमें देती है। तो जैसे ही ये काउंट हमारे पास तीस हजार पहुंच जाए, यहाँ पे कोई बैरियर हो वो ऑटोमेटिकली नीचे हो जाए, इसको बोलते हैं AI based data driven decision making. और ये इस तरह की एप्स होती हैं, कहाँ पे होती हैं? ई चलान्स का पता है आपको?
वो सारे के सारा ऑटोमेशन है data की बेस पे। Data क्या है वहां पे? आपकी वो लाइन, जैसे आप पीछे रेड है, रेड पे वो लाइन क्रॉस कर रहे हैं, आपके पास फौरन ई चलान आ जाना है, यहाँ से आपकी तस्वीर बन जानी है स्माइल प्लीज करके, तो वो आपको चलान आ जाएगा, ठीक है। यूएई के अंदर भी है, वेस्टर्न कंट्रीज के अंदर भी है, लाहौर के अंदर भी है, and there are many other places जहां पे ये ई चलान बना हुआ है। तो जितनी भी AI है वो किस बेस पे चल रही है, अगर आपको मैं लुबे लुबाब इसका बताना चाहूँ, वो data ड्रिवन डिसीजन जो हो रहे हैं वो सारे ऑटोमेशन की बेस पे, data के बेस पे चल रहे हैं, ठीक है। और data क्या है, वो एक लाइन भी एक data है कि ये एक थ्रेट थ्रेशोल्ड है, अगर इस थ्रेशोल्ड से इस साइड पे कोई चीज आई तो उसका चलान लगा देना है, ठीक है। अगर वो ग्रीन लाइट है, ग्रीन लाइट एक data ही है ना, वो data की बेस पे ग्रीन लाइट का हमारे पास चलान आ जाता है, and so on and so forth. ये सारी चीजें हैं जी जिसकी बेस पे आपका सारा एनालिसिस चल रहा होता है। अब AI पे ऊपर जब आप काम कर रहे हैं तो आप किसके ऊपर काम कर रहे हैं? Data के ऊपर। और data के ऊपर किसी चीज को जब ऑटोमेट करके एक फाइनल रिस्पॉन्स या आउटपुट आप दे रहे हैं, इसको हम बोलते हैं data ड्रिवन डिसीजन। ये जो आपके पास AI की आउटपुट आती है ये data ड्रिवन डिसीजन होते हैं, क्योंकि AI बेसिकली data की बेस पे प्रिडिक्ट कर रही है। और AI में खासियत क्या है, वो अपनी गलतियों से साथ साथ अडेप्ट भी कर रही है, इंप्रूव भी कर रही है और चीजों को सीख भी रही है, ठीक है। तो ये हैं जी सारी चीजें जिसकी बेस पे आप AI based data driven decision making करते हैं। और data के अंदर काफी कुछ होता है जो हम अब देखने वाले हैं। कुछ data इनकम्प्लीट होता है, कुछ data नॉन सफिशिएंट होता है, और कुछ data जो है इतना कम होता है कि वो सफिशिएंट नहीं होता data के लिए, बट कुछ data बड़े वाला होता है लेकिन एक कॉलम उसमें से मिसिंग होगा, and there are many things involve in data. जैसे ही data अच्छा हो जाएगा उतना ही अच्छा आपका AI का सिस्टम होगा। अगर data फालतू है तो AI का सिस्टम भी क्या होगा, फालतू होगा। तो जितना ज्यादा data होगा उतना अच्छा AI का एल्गोरिथम काम करेगा। जितना क्लीन data होगा, गंदा data भी होता है बाय the way, ये नहीं कि कीचड़ वाला data होगा, वो गंदे data से मुराद there are some terms जो हम data को डिफाइन करने के लिए लगाते हैं, ठीक है। अब मिसाल देता हूं आपको, मैं आप सभी से एक क्वेश्चन पूछता हूं, आपने आंसर करना है, और फिर मैं आपको वहीं पे मिसाल देने वाला हूं कि कैसे मुझे पता चला कि क्लीन data कौन सा है और कौन सा नहीं, राइट। करें स्टार्ट, ठीक है। सभी ने अपनी हाइट लिखनी है सेंटीमीटर में। अब मैं आपको बताता हूं जैसे जैसे data आ रहा है मेरे पास, मैं आपको पॉइंट करके बताने लगा हूं कि कौन सा data जो है वो बेस्ट है, कौन सा क्लीन है, कौन सा नहीं। मैंने डायरेक्टली पूछा कि सभी ने हाइट बतानी है अपनी सेंटीमीटर में। ऑब्वियसली पक्का हो गया था कि मैं सेंटीमीटर में पूछ रहा हूं, then you don't need to write CM with that. अब क्या हुआ है, पहले ही मैं नाम भी लूंगा साथ, मुनीर भाई ने 5.9 लिखी है। मिर्चू हैं आप भाई, वो छोटे छोटी जो मिर्चू की कहानी होती थी। तो दिस इज समहाउ डिफरेंट। आपने क्या करना था, सेंटीमीटर में लिखनी थी। तो सेंटीमीटर 5.9 बिल्कुल छोटू सा होता है, आपने फीट में लिखी है, that's fine, this is non clean data. हम इसको कन्वर्ट करेंगे सेंटीमीटर में। फिर आगे आए, सरदार भाई ने लिखा है जनाब 170 सेंटीमीटर भी लिख दिया। So we need to remove that centimetre to clean the data. अब आगे चलते हैं, एक ने लिखा है जी इकरा ने 5.3, again we need to convert this to centimetre, and then I know कि ये हबीबुर रहमान ने भी ये सेंटीमीटर में लिखना था लेकिन फीट में लिख दिया। So this is how you clean the data. अब किसी ने 150 सेंटीमीटर लिखा हुआ है and we need to make sense कि वाकई ये इतनी है। फाइजा ने 6.3 लिखी हुई है height, 6 foot 3 inch, this is really, uh, um, uh, heighted person, so we need to find कि ये सच में हाइटेड पर्सन है या गलती से लिख दिया गया है। एंड देन कुछ लोग क्या करते हैं, अगर कोई 10 फुट हाइट लिख देगा तो मेरा जहन तसव्वुर करेगा कि 10 फुट का कोई बंदा होगा, नहीं होगा। तो उसको बोलते हैं कि हमने फाइंड आउट करना है कि ये क्या है, और उसके लिए टर्म यूज होती है कॉल्ड आउटलायर, कि एक सेंटर से बिल्कुल हट के data है, ठीक है, उसको बोलते हैं आउटलायर। तो हम उस तरीके से देखेंगे। फिर जिन लोगों ने इंग्लिश में लिखी होगी हाइट तो उसको हम रिमूव करेंगे, and there are lot of things. अब आप खुद चेक करें कि इतनी ज्यादा हाइट्स के अंदर गलतियां हैं। एक ने डायरेक्टली 1690 लिख दी है, खंबा क्रॉस कर गया भाई, जैज द टावर, ठीक है। और and there are a lot of things including this one. So इस तरीके से हम data को क्लीन करते हैं। फिर कईयों ने लिखी नहीं है हाइट, और अगर मेरे पास उनके नाम हो तो उनकी हाइट मैं कैसे ढूंढूंगा? Those are called missing values, उसको बोलते हैं नल वैल्यूज या मिसिंग वैल्यूज या एन ए एन्स, ठीक है। तो अब मैं आपको बताता हूं कि ये तीनों चीजें क्या होती हैं। सबसे पहली चीज, data होगा हमारे पास, उसको हमने इस काबिल बनाना है। मैं यहां पे एग्जैक्टली काबिल data लिखने लगा हूं। Data को काबिल बनाना है, इस काबिल बनाना है कि हमारे AI के डिसीजन पे कोई फर्क ना पड़े। और उसको बनाने के लिए we need to do some steps. सबसे पहली चीज क्लीन करना है data को। दूसरी चीज मिसिंग वैल्यूज जो होंगी उनको दोबारा से चेक करना है, मिसिंग वैल्यू को डील करना है, ठीक है। फिर एक चीज आएगी आउटलायर्स, उसे बोलते हैं कि जो बिल्कुल ही सेंस ही नहीं बन रही उनको निकालना है। फिर data को स्केल भी करते हैं, which I am going to show you later on. Data scale करना है, ठीक है। एंड देन नॉर्मलाइज करना भी हम बोल देते हैं data को, नॉर्मलाइज data. और इसी तरह से काफी स्टेप्स होते हैं और भी, ठीक है। ये सारे स्टेप्स जो होते हैं इन्हीं को हम बोलते हैं EDA। इस तरह के और भी हैं, ये, ये सभी नहीं है, इसी को बोलते हैं EDA एनालिसिस, जिसके बारे में मैं बात कर रहा था कि अगर आप सिर्फ ये सीख जाएं, you are good to go, you can earn a lot of money if you know how to market your skills. इसको बोलते हैं एक्सप्लोरेटरी data analysis, ठीक है, यानी कि एक्सप्लोरेटरी data एनालिसिस EDA, यानी कि data को क्लीन करके उसको एक्सप्लोर करके अच्छे तरीके से बताना। और इसी को एक और नाम देते हैं data wrangling, Y R A N G L I N G, data wrangling. तो data wrangling and exploratory data analysis data science और AI की दुनिया में बहुत बड़ी जॉब तसव्वुर होने वाली है, अभी भी है बाय द वे। क्यों? क्योंकि data जो कलेक्ट होता है ना वो क्लीन नहीं होता, सही है, और इस वजह से we need to work very hard to clean the data. और इस data को क्लीन करने के लिए हमने काफी सारे स्टेप्स जो हैं उनको परफॉर्म करना है। पहले आप चीज को एक्सप्लोर करेंगे, यानी कि उसमें से गलतियां ढूंढेंगे, फिर रैंगलिंग क्या है, उन गलतियों को सुधारेंगे। तो एक्सप्लोरेटरी data एनालिसिस क्या है, गलतियां ढूंढना, यानी कि फाइंड मिस्टेक्स। urdu में नहीं मैं लिखता, मैं इसको रोमन urdu में लिख देता हूँ या hindi में, ताकि जो हमारे पास इंडिया से स्टूडेंट्स हैं उनको भी समझ आ जाए। तो फाइंड मिस्टेक्स, यहाँ पे data रैंगलिंग क्या है, टू क्योर दोज मिस्टेक्स या उनको सुधारना, रैंगल करना, ठीक है, रेक्टिफाई भी कह सकते हैं, there are many words out there. तो रेक्टिफाई दोज मिस्टेक्स भी कह सकते हैं या उसको क्लीन करना है data को। Data cleaning, data wrangling, these are some steps, और इसको आप यूज कर सकते हैं। Data रैंगलिंग का एक और नाम भी है जिसको data मुंजिंग बोलते हैं, ठीक है, data मंजिंग, जो लोग अक्सर औकात कहते हैं ना कि मंजन बेचना, ये data मंजिंग भी वही है कि आपने अपने data को इतना साफ सुथरा करना है कि वो मॉडल्स के लिए रेडी हो जाए। इसको data प्री प्रोसेसिंग भी बोलते हैं, एक और नाम है इसका data प्री प्रोसेसिंग, ठीक है जी। Data pre processing, data munging, data wrangling, ये सेम चीजों के नाम है। And then you can actually define these things, और इन चीजों को आप जब क्लीन कर लेते हैं data को तो वो इस काबिल बन जाता है कि आप AI पे रन कर सकें। अगर आप अनक्लीन या जो गंदा data है उस पे AI मॉडल लगाएंगे तो वो डिसीजन भी गलत देगा ना। क्या ख्याल है, ऐसा ही होगा कि नहीं होगा? तो फिर उस बंदे का भी चलान होगा जो लाइन से पीछे भी खड़ा हुआ है, क्योंकि data क्लीन नहीं है, AI को पता ही नहीं है कि लाइन कहाँ पे लगी है, ठीक है। जो बेचारा ग्रीन लाइट पे जा रहा है उसको भी चलान आ रहा होगा, क्योंकि ब-, बताने वाला कोई नहीं है ना कि सच में इसने क्रॉस किया कि नहीं किया, फिर उसको भी चलान आ रहा होगा जो स्पीड क्रॉस करेगा। So these are things you need to learn and you need to have that in your mind before going into the AI models. ठीक हो गया जी। अगर आप इसको बाद में देख रहे हैं तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दें और इसको सेव भी कर लें अपने पास, because this is going to change your thinking about AI.